स्वागत करती हूँ आप सभी का। हल्दी रीडिंग होगी ये। आप सभी की पर्सन की जितनी भी करंट फीलिंग्स है वो मैं देखने जा रही हूँ। ऑल साइन रीडिंग है, बारह की बारह राशियाँ यहाँ पे मौजूद होंगी। अगर आपको इस रीडिंग को बहुत अच्छे तरीके से सुनना है तो आज मैं सिर्फ और सिर्फ सच बताने वाली हूँ। प्लीज़ यहाँ पे अगर आप कमज़ोर दिल वाले हैं तो मत देखिएगा। सच का सामना आज मैं आपको करा के रहूँगी। देखूँगी कि इस वक्त आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं और इनके मन में क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। आप किसी भी चीज़ को बहुत ईजिली let go नहीं कर पा रहे हो। कोई ऐसी चीज़ है जो आप बहुत ही कस के होल्ड करके बैठे हुए हो और ऐसा लगता है कि आप मन ही मन में उससे लड़ रहे हो। एक तरफ आपका माइंड कह रहा है तू जा तू जा तू जा, मुझे आज़ाद कर। एक तरफ आपका दिल उसको पकड़ के रख रहा है, उसको जाने नहीं दे रहा है। देखो, मैं समझती हूँ आपने बहुत ज़्यादा तूफ़ान झेले हैं अपनी ज़िंदगी में, बहुत कुछ देख लिया है, बहुत कम उम्र से आपको बहुत ऐसा लगता है कि इतने झटके लगे हैं। मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ भी बताने की ज़रूरत है। आप खुद ब खुद जानते हो कि आप क्या क्या चीज़ झेल कर यहाँ तक आए हो। तो इसलिए ना आपके लिए आपके जो लेसन्स होते हैं, जो आपकी सीख होती है किसी भी प्रॉब्लम से, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और इसी वजह से यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके अंदर ना ये चीज़ बहुत टाइम से है और आप उसको होल्ड करके रखे हुए हो, और जितना ज़्यादा आप होल्ड कर रहे हो आप आगे की ओर एक्शन नहीं ले पा रहे हो। ये इसमें आपकी एनर्जी बता रही हूँ। इस एनर्जी की वजह से आप किसी और काम में भी नहीं रह पाते हो। अब दूसरी चीज़ मैं आपको ये बताती हूँ, आपके पर्सन की एनर्जी हमेशा से let go के लिए रेडी रही है, ठीक है। अब ये एनर्जी बिल्कुल ऑपोजिट है, काउंटर है। आपके पर्सन फोकस कर रहे हैं इस वक्त कि let go वो कर चुके हैं, बस वो आपकी परमिशन का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब आप न्यू एनर्जी को welcome करोगे। इस केस में तो ऐसा लग रहा है आज की रीडिंग में कि आपसे ज़्यादा आपके पर्सन आपके कॉन्टैक्ट का वेट कर रहे हैं। हो सकता है आपने बोला हो कि जब मुझे सही लगे कि मैं करूँगा सामने से या करूँगी, है ना। तो ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन ने आपको खूब टाइम दिया हुआ है और वो आपको पूरी तरीके से छूट दे रहे हैं कि आप अपना टाइम ले लो, पर मेरे पास जब वापस आओ तो ऐसे मत कहना कि ये हो गया था वो हो गया था। मतलब बेसिकली वो आप दोनों का रिश्ता आगे की डायरेक्शन में चाहते हैं, ना कि वो चाहते हैं कि आप पीछे की ओर जाते जाओ।
धीरे धीरे मैं ये देख रही हूँ यहाँ पे एक चेजिंग एनर्जी है, जहाँ आपके पर्सन आपके आपके आ, मतलब आपको बताए बिना, आपके परमिशन के बिना आपको चेज़ कर रहे हैं किसी ना किसी तरीके से। पर यहाँ जब इतने टाइम से अब आप चुप हो और आप इस पर्सन को कोई साइन नहीं दे रहे हो, कोई अपनी तरफ से हरी झंडी नहीं दे रहे हो, तो आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि ये ऑलरेडी देख रहे हैं कि ये लाल झंडी है। कहने का मतलब है कि यहाँ पे फुल स्टॉप हो गया आपके रिश्ते का। मैंने कहा था, ट्रिगर वार्निंग दी थी, अगर आप इस रीडिंग को नहीं देख पा रहे हो तो प्लीज़ ऐसे आप मत बने रहिए रीडिंग पर, आप दूसरी रीडिंग पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो ऐसा लग रहा है यहाँ पे, और अगर आपको ये रीडिंग देखनी है और आप देख लोगे तो अभी रीडिंग को एक लाइक कर दीजिए। तो ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन को कि यहाँ पे फुल स्टॉप हो गया है, ठीक है। अब ये भी यही सोचने लग गए हैं कि ऐसा मैंने किया तो किया क्यों, मैंने ज़रूर से अपने पर्सन को ऑफेंड किया है किसी बात पर, किसी चीज़ पे तकलीफ़ पहुंचाई है। और ये सिर्फ और सिर्फ ऊपर से तकलीफ़ नहीं है, जब ये तकलीफ़ अंदर तक पहुंच जाती है, किसी के दिल तक छू जाती है ना वो बातें। और पता है कब इंसान आंसू गिराता है? जब उसका दिल पूरी तरीके से भर जाता हो। वही एनर्जी आपके साथ है। इस पर्सन को एब्सोल्युटली रिग्रेट है कि इतने बड़े अडल्ट होते हुए भी, इतने बड़े मतलब you know एक फुल फ्लेज्ड इंसान होते हुए भी, जिसको ये अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं, उसके साथ इन्होंने ऐसा किया और उसको इतना ज़्यादा रुलाया। तो इससे ऐसा लग रहा है कि अब इस पर्सन को आपके आंसुओं की कीमत समझ आ रही है, क्योंकि ये पर्सन अपने आंसुओं को नहीं रोक पा रहे हैं, ठीक है। If your partner is male तो ये थोड़े से हिचकिचा रहे हैं, अपने आंसू को नहीं दिखा रहे हैं, ठीक है, अपने आंसू को जता नहीं रहे हैं। पर मुझे ऐसा लगता है ये पर्सन आपकी तरफ एक लाइट भेज रहे हैं, ठीक है। There is a white light जो आपकी तरफ भेज रहे हैं। इसका मतलब ये पर्सन कभी भी, मैं देख रही हूँ, नफ़रत की एनर्जी में नहीं है, ना ही इनके अंदर नेगेटिविटी है। बस खुद को लेके ये पर्सन बहुत ज़्यादा लो फील कर रहे हैं इस वक्त। खुद को लेके इस पर्सन का कोई कंट्रोल नहीं है खुद पर, और ऐसा लग रहा है इसी कंट्रोल ना होने की वजह से आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि करने रॉन्ग डूअर भी यही है, सजा के भी यही हकदार है, ठीक है। ये जानते हैं कि इन्होंने आपके साथ गलत किया है, और ये कहीं ना कहीं समझते हैं कि जो भी आप इनको साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहे हो ना, उसको ये डिज़र्व भी करते हैं। इनको ऐसा अभी भी लग रहा है कि जो भी मतलब ये जो भी ये आपके साथ ये कर चुके हैं या जो भी ये आपको डिसअपॉइंट कर चुके हैं, डिसहार्टेंड कर चुके हैं अपने एक्शन से, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन भी है जहाँ इन्होंने आपके साथ रहते रहते दूसरे ऑप्शंस को खुला रखा है। ठीक है, आप यही देखने की कोशिश कर रहे हो कि वैसे तो आपके सामने ऐसे हैं पर सोशल मीडिया तो ये खूब एक्टिव है, खूब ये दूसरों की फ़ोटोज़ वगैरह लाइक कर रहे हैं, खूब ये अपनी मतलब you know online रह रहे हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत होमवर्क तो आपने भी किया है, ठीक है ना। तो मैं एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि जो भी आपके बर्ताव में चेंज आया है या जो भी आप टूटे हो उसके लिए आपके पर्सन जिम्मेदार है। जिस इंसान को संभाल के रखना था, जिस इंसान का ताज पहना के रखना था, उस इंसान को इन्होंने खुद ही खुद से दूर कर दिया है। आपका ये ब्रोकन ब्रोकन ये जो सिचुएशन है उन्होंने कभी देखी नहीं। हालांकि इनकी मैं एक और गलती बताना चाहूँगी, भी ये पर्सन इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने भी आपसे मुंह फेरा है। कहीं ना कहीं आपको भी ऐसा महसूस हुआ है कि आपके इमोशंस को इतने इम्पोर्टेंस नहीं दी गई है, आपको इग्नोर किया गया है। क्योंकि अगर आपको सेम चीज़ बार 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 बोलनी पड़े, इसका मतलब साफ हो जाता है कि ये इंसान मेरे लिए सीरियस नहीं है। पर आपके पर्सन यहाँ पे मुझे बोलते हुए नज़र आ रहे हैं कि इतनी बार कोई चीज़ जब हुई तब इनको समझ नहीं आया, फिर अब बाद में जब सेपरेशन है, जब पूरी तरीके से शांति है, एक तरीके से साइलेंस ही आप दोनों की ना सबसे बड़ी ताकत बन रही है। मतलब जो कही हुई बातें अगर तब इन, इनके दिमाग में नहीं घुसी, अब जो चीज़ है जब उसको ऐसा लग रहा है कि कोई इनके दिमाग में कोई फिल्म है या कोई टेप है जिसको ये बार बार चला रहे हैं, ठीक है, बार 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 प्ले कर रहे हैं ना, तो तो इनको समझ आ रहा है कि हाँ इस चीज़ का ये मतलब था, यहाँ पर मुझे रुकना चाहिए था, यहाँ पे ये चीज़ गलत हुई, मुझे ये चीज़ दोहरानी नहीं है। तो आप खुद देखोगे जब ये पर्सन आपसे बात करने आएंगे ना, ऐसा लगेगा कि अपना दिल हथेली पे रख के आ रहे हैं और आपको सौंप रहे हैं कि आप कुछ भी कर लो, ये पर्सन आपको पलट के जवाब नहीं देने वाले, क्योंकि हो सकता है वो चीज़ हुई हो पहले। मुझे ऐसा लगता है कि आपको इस पर्सन की पलट के जवाब देने में देने की वजह से बहुत बार हर्ट हुए हो आप, क्योंकि आपका ये मानना है कि अगर आप ये चीज़ बोल रहे हो तो इसका मतलब उनको हर्ट करने के लिए नहीं, इसका मतलब ये है कि आप इस बात को सुनो।
ठीक है। किसी टाइप का कोई लेन देन एक्सचेंज यहाँ पे होने वाला है, कोई मुझे लगता है रिंग सेरेमनी या कोई एक्सचेंज होने वाला है। रिसेंटली हो सकता है कि आप किसी की मैरिज देख के आए हो और आपको आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा आपका मन किया है कि आपके पर्सन को अपने साथ लेके जाओ। Same with your person, they are doing a lot of things, पर ये भी अपने हाथ कहीं ना कहीं रोक रहे हैं, ठीक है। ये कोई तीसरा रास्ता लेने वाले हैं, पर ये बहुत लंबे तक आप आपके साथ टिके रहेंगे। This is the person जो आपके साथ हमेशा you know by your side. वो अलग बात है कि आप खुद इनको खुद से you know दूर कर दो या फिर खुद इनको खुद से धक्का दे दो या फिर समझ रहे हो आप, खुद इनको अलाउ ना करो, पर this is the only person मुझे लगता है कि जब भी आप जब जब इनको बोलोगे किसी हेल्प के लिए या जब भी आप इनको किसी भी मदद के लिए आप पुकारोगे या फिर ऐसा कुछ होगा, तो ये कभी भी डिनाई नहीं करेंगे, ये इस चीज़ के लिए कभी भी मना नहीं करेंगे, क्योंकि इनकी एनर्जी बोलती है they are always ready for you, they are ready to provide you, they are fully ready to provide you, ठीक है ना, they are fully ready to provide you. अब ध्यान से देखने पे यहाँ पे पता चल रहा है धीरे धीरे आपके पर्सन की एनर्जी दूसरी ओर जा रही है, पर दूसरी ओर जाने का मतलब है कि एक्शन, बहुत सिवियर एक्शन लेना चाहते हैं ये पर्सन आपके लिए, आपको बता देना चाहते हैं, आपको स्पेशल फील करा देना चाहते हैं कि इनकी नज़र में आप क्या हो। क्योंकि आपके पर्सन पता है क्या सोच रहे हैं कि आप ना उनको दूसरों की तरह देख रहे हो, आप दूसरों की तरह देख रहे हो और आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन भी आपका दिल तोड़ के भाग खड़े होंगे। पर मुझे लगता है ये रिश्ता बना ही इसलिए है, ये रिलेशनशिप आपकी गलत फहमियों को दूर करने के लिए, आपको गलत प्रूव करने के लिए बना है रिश्ता, ठीक है ना। और वही चीज़ आपको इनके एक्शन में अब दिखेगी। जो इनके पास्ट में कहे हुए वर्ड्स है, आप देखोगे कि उस एनर्जी को उसको मैच करते हुए आपको रियल लाइफ में दिखेंगे। मतलब मैं बता रही हूँ, जो आपने मतलब आप एक ड्रीमिंग भी करते हो ना कि ये चीज़ होगा ऐसे होगा, अगर वो चीज़ वैसे नहीं हुई ना उससे बेटर होने जा रही है। साफ सीधी बात है, अगर वो चीज़ वैसे नहीं हुई उससे बेटर ज़रूर होगी। और ये पर्सन के हाथ में है और वो एक्शंस आपके पर्सन आपकी ओर लाते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगले छः सात घंटे कुछ चेंज यहाँ पे होने वाला है। आप उस पर्सन की तरफ से कोई संदेश जो है एक्सेप्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है ना। देखो किस तरीके से कैंडल अभी भी बहुत तेज़ी से जल रही है। इनके लिए आपकी फीलिंग्स फेड नहीं हो सकती कभी भी। आशा करती हूँ रीडिंग अच्छी लगी होगी। फीडबैक देके ज़रूर जाना। Thank you so much. बारह बारह देख लिया है मैंने। एंजल्स का शुक्रिया। Thank you.